हाई फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो मैं चैनल मारी रसोल भै कवीता द्रूव आज की रेसिपी है गुजराती इंस्टेंट वाटी डाल खमन डोकला खमन डोकला दो प्रकार से बनते हैं पहला बेसन में से याने की चने की डाल के आटे में से बनता है और दूसरा डायरेक्ट चना डाल में से बनता है वाटी डाल मतलब की डाल को दरदरा पीसना इसको एक्चल में फर्मेंट करके बनाना होता है वाटी डाल खमन डोकला आज हम इंस्टन बनाएंगे फर्मेंटेशन की जरुरत नहीं है बाजार के जेसा स्वाद लाने के लिए इसको हम अलग प्रकार से तड़का लगाएंगे तो चलिए जल्दी से रेसिपी देख लेते हैं इंग्रीडियंस में हम लेंगे एक टेबल स्पून साबुद धनिया और दो टेबल स्पून काली मिर्ज एक टीस्पून हल्दी पाउडर एक टीस्पून हिंग दो टीस्पून सफेट तिल स्वाधनुसार नमक आट से दस काजू छोटे टुकड़म में काटे हुए दस से पंद्रा किस्मिस दो टेबल स्पून राई दो टेबल स्पून ड्राई कोकनेट पाउडर ये मार्केट में इजिली अवेलेबल होता है एक टीस्पून लाल मिर्ज पाउडर धनिया पत्ति गार्निशिंग के लिए आठ से दस करी पत्ते, दो सुखी लाल मिर्च और आधे निम्बू का रस चार से पाँच नम्बी काटी हुए हरी मिर्च दो से तीन टेबल स्पून ओईल हाफ कप पानी एक कप चने की दाल तीन से चार घंटे हलके से गरम पानी में भिगो के रखे दो से चेट फ्रूट सॉल्ट अगर आप आधा कप चने की दाल में से खमन ढूगला बना रहे हो तो उसमें एक से चेट ही इनफ है इसका रेशियो होगा एक कप चने की दाल में दो से चेट फ्रूट सॉल्ट रेगूलर फ्रूट सोल्ट कहीं इस्तमाल करें, फ्लेवर ना यूज करें दो से तीन घंटे हलके से गरम पानी में चने की डाल को भिगो के रखें बाद में पूरा पानी अच्छे से निकाल लें और ये डाल को मिक्सी जार में ले ले ट्राइ करें कि बिगेर पानी के ही पीसे जरूरत लगे तो थोड़ा सा पानी एड़ कीजिए दरदरा पीस ना है एक हरे मिर्च एड़ कीजिए बाके की हरे मिर्च का उप्योग तड़के में करेंगे डाल को ग्राइन कर लेंगे दरदरा पीस ले थोड़ी से डाल बीच में रह जाए तो कोई प्रोब्लिम नहीं है, इससे स्वाद और बढ़ेगा डाल को एक बाउल में निकाल ले पिसने के बाद डाल थोड़ी से ड्राई ही लगेगी, ऐसा है टेक्शर हमें रखना है पानी का उपयोग कम करने से खमन ढूकला आपका एकदम कनीदार बनेगा और इसमें जाली अच्छे से आएगी, वो सॉफ्ट भी अच्छे से बनेगा अब यहाँ पे हम एक टेबल स्पून जितना पानी पहले एड़ करेंगे, अच्छे से मिला ले एक और टेबल स्पून पानी एड़ करेंगे धुकला बनाने के लिए प्लेट में बैटर को आसानी से निकाल सके उतना पत्ता बैटर बनाले टोटल मेंने दू टेबल स्पून पानी एड़ किया है साबुत धन्या और काली मिर्च को पीश ले धन्या दो टुकडों में बढ़ जाए ऐसा पीसना है दोनों को बैटर में एड़ करते नमक डालके अच्छे से मिला ले याद रखेंगे फ्रूट सोल्ट में भी नमक होता है इससाब से ही नमक एड़ कीजिए पैन को अच्छे से ओल से ग्रीस कर लेना है पैन का तला और उसकी साइट को अच्छे से ग्रीस कर ले स्टीमर में एक से दे ग्लास पानी ले स्टीमर की छे द्वाली फ्लेट रखे स्टीम होने रखते स्टीम निकलना शुरू होते ही पैन को इसके उपर रखते खाली पैन ही रखना है पैन को स्टीम की मदद से गरम करें अब बैटर में दू से चिट फ्रूट सोल्ट एड़ करेंगे इसे मिला लेंगे जल्दी से एक ही साइड में हमें मिलाना है clockwise या anti-clockwise कोई भी एक ही साइड पे मिलाईए बैटर फूल के उपर आएगा कोई बड़ा बर्तिन का ही इस्तमाल कीजिए जरूरत लगे तो हाथों की मदद से भी अच्छे से मिला ले स्टीम की मदद से पैन गरम हो चुका है बैटर को इसमें एड़ कर देंगे हाथों की मदद से या स्पैचुला से थोड़ा सा फेला के इवन कर दे उपर से थोड़ा सा साबुत दन्या एड़ करेंगे ठकल लगा दे और 10 से 15 मिनिट हाई फ्लेम पे पकने दे 10 से 15 मिनिट के बाद खौल के चेक कर ले चपू डाल के चेक कर ले अगर क्लियर निकले तो टोकला हमारा पक चुका है पैन को स्टीमर से बाहर निकाल लेंगे थोड़ी दे थंड़ा होने देंगे थोड़ा सा थंड़ा होने पे दोकला पैन के साइड को छोड़ देगा इसके उपर दूसरी प्लेट रखे और पलट ले थोड़ा सा हाथों की मदद से टैप कीजिए और हरके हाथों से पैन को उठा दीजिए अच्छे से ढूकला निकल आएगा यह देखे आप देख सकते हो ढूकला एकदम ही स्पॉंजी, सॉफ्ट और जालेदार बना है फिर से दूसरी प्लेट लगके पलट ले चीज से दन्यावाली साइड उपर आ जाएगी दूकला कट करने के लिए ब्रेड नाइफ या अन इवन एज वाला नाइफ का यूज़ केजिए इससे दूकला अच्छे से कट के निकलेगा अब तड़का लगा लेंगे पैन में ओल दीजिए गरम होने पे राय एड केजिए करी पत्ता, हींग, हरी मिर्च और काजू को एड करके अच्छे से मिलाईए सफेक तिल, सुखी लाल मिर्च, किश्मिश डाल के अच्छे से मिला ले अब हल्दी पाउडर डाल के अच्छे से मिला ले आधा कब पानी एड करें निम्बो करस एड कीजिए ये ओप्ष्णल है पानी बॉल होते ही खमन ढटकला एड कीजिए इस तरह तेल और पानी से खमन का धड़का करने से खमन का टेस्ट बहुती अच्छा आता है यही राज है बाजार का बासार के कमन ढोगले का टेस्ट आप अब घर पे भी ला सकते हो फ्लेम को लोही रखे और अच्छे से घुमाते हुए मिलाईए बावल में निकाले कोकुरेट पावडर रैड कीजिए उपर से थोड़ा लाल मिर्च पावडर प्रिंकल कीजिए और हाँ तली हुई हरे मिर्च स्वाफ करना नहीं पूलिएगा गुजराती कमन इसके बिना अधूरा है और धन्या पत्ति डाल के गानिश करें गर्मा गर्म स्वाफ करें यह रेसेपी आपको कैसी लगी है मुझे कमेंट करके बताना नहीं पूलिएगा पसंद आई है तो लाइक कीजिए फ्रेंट और फैमिल में जरूर से शेयर कीजिए अगर आप नए व्यूवर्स है तो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं पूलिएगा अल्वड़ी सब्सक्राइब कर चुके हो